हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त अरविंद कुमार बिंद, सेफ्टी ऑफिसर। आज हम एक पीपीटी के माध्यम से सीखेंगे कि व्हाट इज़ कोऑपरेशन. कोऑपरेशन क्या होता है? हिंदी में कोऑपरेशन का मतलब होता है सहकार्य या सहयोग। अब सहकार्य का मतलब क्या होता है कि जब कोई भी काम हमें किसी ने कहा नहीं है, किसी ने हम पर प्रेशर नहीं बनाया है, किसी ने हम पर दबाव नहीं बनाया है, कोई भी काम हमने खुद जानबूझकर सोच समझकर उठाया है, वह होता है सहकार्य। हमने पर प्रेरणा से नहीं, स्वयं प्रेरणा से उठाया है, सोच समझकर उठाया है, उसे कहा जाता है सही तरीके का सहकार्य, सही तरीके का सहयोग। क्योंकि कोई भी काम बिना सहकार, बिना सहयोग का वो सफल नहीं होता है। तो हम इसे सेफ्टी से रिलेट करते हैं कि why should be cooperate with safety system. Safety system को क्यों आ, क्यों कोऑपरेट करना चाहिए, क्यों हर एक every person should be involved in cooperation with the safety systems, why? उसका रीज़न है कि फर्स्ट है कि पर्सनल बेनिफिट्स। अगर हम सहकार्य करते हैं सेफ्टी सिस्टम के साथ तो हम चाहे कोई भी हो काम करने वाले, चाहे सेफ्टी वाले हों, चाहे इंजीनियर हो, चाहे प्रोजेक्ट मैनेजर हो, चाहे वर्कर्स हो, कोई भी हो, तो पर्सनल बेनिफिट होता है। अगर हम सेफ्टी सिस्टम को कोऑपरेट करते हैं, सहयोग करते हैं, सेफ्टी कल्चर को बढ़ाते हैं, तो हमारा पर्सनल बेनिफिट्स वहाँ पर होता है कि हम भी सेफ है। क्योंकि वहाँ पे नेगेटिव कल्चर है तो हमारे साथ भी एक्सीडेंट हो सकता है। हमने देखा है बहुत सारा एक्सीडेंट कि किसी के भी साथ भी, किसी के भी साथ एक्सीडेंट होता है, वो चाहे इंजीनियर हो या सेफ्टी वाला हो या प्रोजेक्ट मैनेजर हो या फिर लेबर हो। तो दूसरा है कि फैमिली ग्रोथ। अगर हम सेफ्टी सिस्टम को मेंटेन करते हैं तो हमारा अल्टीमेटली हमारा फैमिली सेफ होता है, क्योंकि हर एक इंसान फैमिली से जुड़ा हुआ है। थर्ड है सोशल सर्विस, एक सामाजिक सेवा जैसा है, क्योंकि हम जहाँ पे रहते हैं, जो भी हमारा इन्वायरमेंट है वो एक समाज है, यही समाज हमारा बड़ा समाज में मिलता है। तो हम एक समाज के लिए एक अच्छा काम करते हैं। अगर हम सेफ्टी सिस्टम मेंटेन करते हैं तो हमारा समाज में हमारे कष्ट नहीं रहेगा, दुख नहीं रहेगा, क्योंकि एक एक्सीडेंट होने के बाद बहुत सारा दुख होता है, बहुत सारे लोगों को होता है। फोर्थ है कंपनी एडवांटेज एंड ग्रोथ, क्योंकि एक एक्सीडेंट होने के बाद कंपनी को बहुत तरह के लॉस होते हैं, जो हमने बहुत बार बहुत सारे वीडियो में दे, देखा हुआ यूट्यूब पे या फिर हमने समझा हुआ है, और मैंने मेरे वीडियो वीडियो में भी दिखाया था कि एक एक्सीडेंट होने के बाद डायरेक्ट कॉस्ट और इनडायरेक्ट कॉस्ट दो तरह के अराइज होते हैं, जो कंपनी के लॉस होता है, कंपनी का बहुत बड़ा लॉस होता है।
और फिफ्थ है नेशन ग्रोथ। अगर हम अच्छा सेफ्टी कल्चर क्रिएट करते हैं, सेफ्टी सिस्टम को कोऑपरेट करते हैं, तो हमारा नेशन ग्रोथ होता है अल्टीमेटली। Okay, thank you.